Rice bag donation. उसका नाम रघुनंदन था। वो एक बहुत बड़ा दगेबाज था। वो एक एक गांव में एक एक तरह से दगा करते हुए जीवन बिताता था। एक बार रघुनंदन एक गांव में आया। वहां उस गांव में जिधर भी देखो चारों तरफ उसे राइस मिल्स के फैक्ट्रीज दिखाई दिए। रघुनंदन तभी, अरे वाह, इस गांव में जहां भी देखो राइस मिल्स, गोदाम, डिपो, मतलब यहाँ पे चावल का फसल अच्छा होता है, सोच के एक घर में आया। वहां पे एक औरत से, माँ जी मेरा नाम रघु है, मैं एक वृद्धाश्रम चला रहा हूं, आप कृपा करके हमें चावल दान में अगर देंगे तो आश्रम के बड़े बुजुर्गों को एक पहर खाना खिला सकता हूं।
अरे बेटा, कितना अच्छा काम कर रहा है। लगभग कितने बुजुर्ग होंगे तुम्हारे आश्रम में?
पूछी तो रघु, आसपास के गांव से कुछ लोग, विदेश से आए कुछ लोग, कुल मिला के तीस लोग होंगे माँ,
अच्छा वैसा क्या? ये लो हजार रुपए।
कहकर पैसे जब देने लगी तो रघु, माँ क्षमा करो, मैं पैसे नहीं लूंगा, पैसे के बदले एक बड़ा राइस बैग डोनेट कीजिए ना, कहा। तो वो औरत
बहुत अच्छी सोच है बेटा, कल आके मिलना, मैं तुम्हें राइस बैग दूंगी।
बोली, तो रघु ठीक है बोल के वहां से चला गया। वैसे रघु घर घर जाके राइस बैग डोनेट करने के लिए बोला। अगले दिन उन राइस बैग्स को एक लॉरी में चढ़ा के शहर जाके एक बड़े मार्केट यार्ड में जाके, हाँ चावल भाई चावल, एचएमटी चावल, करनूल सोना मसूरी चावल बाबू आइए आइए, कहकर चिल्लाने लगा। उस दिन शाम को लॉरी में रहे सारे चावल को बेच के पैसे गिनते हुए, अरे वाह, कलेक्शन तो जबरदस्त है, ये आइडिया तो लाभदायक है, अब की बार आजू बाजू के गांव में भी राइस बैग्स को पूछेंगे। अगले दिन पड़ोस के गांव में एक जगह पे, साहब मैं वृद्धाश्रम चला रहा हूं, उनका पालन पोषण करने के लिए बाजू के गांव के ग्रामवासी राइस बैग डोनेट किए, आप भी आपके मुताबिक जितना हो सके उतना राइस बैग डोनेट कीजिए। अन्नदाता सुखी भवा। आप जैसे लोगों की अगर हम मदद नहीं करेंगे तो किसे मदद करेंगे? मेरे परिवार के तरफ से राइस बैग्स चार दूंगा, कहा। तो रघु इस बार दो लॉरी भर के राइस बैग्स जुगाड़ किया। गांव के बाहर एक छोटा सा गोदाम भी भाड़े पे लिया, उसमें राइस बैग्स को स्टॉक किया। एक बार रघु एक लॉरी ड्राइवर को फोन करते हुए, क्यों रे राइस बैग कलेक्शन कैसे हो रहा है? कलेक्शन जबरदस्त है, कल सुबह तक पूरा माल बिक जाएगा, मैं हमारे गोदाम को कल वापस आ जाऊंगा शाम तक, कहा। तो रघु, संभल के भाई, पुलिस होंगे, मैं आज रात गोदाम में ही रुकूंगा, कह के फोन रख दिया। उतने में एक पुलिस जीप में से एसआई माइक में, ग्रामवासियों सुनो, सरकार के आदेश अनुसार आने वाले तीस दिन लॉकडाउन रहेगा, कोई घर से बाहर नहीं निकलना चाहिए, कृपया सभी घरों में ही रहिए, सब दुकानें, बाजार, बस, ट्रेन, लॉरी सभी ट्रांसपोर्ट बंद होंगे। उस महामारी बीमारी से लड़ना है तो यही एक रास्ता है। वो बात सुन के रघु चौंक गया। क्या हुआ? लॉकडाउन, कोई बाहर नहीं निकलना चाहिए, लॉरी, ट्रेन सर्विसेज सभी बंद पड़ गए, अब मेरी हालत क्या होगी? ऐसे इस गोदाम में लॉक हो गया। ठीक है, सुबह उठ के देखते हैं, सोचा। अगले दिन लॉरी ड्राइवर को फोन करके, क्यों भाई किधर हो, शाम तक पहुंच जाओगे बोले थे, कहा। तो ड्राइवर, ओ भाई कैसे आओ, लॉकडाउन बोल रहे, बाहर आने से मार रहे, इसलिए मैं अपना घर चला जाऊंगा। ठीक है, पर पैसे तो संभाल के रखा है ना? आप बिल्कुल फिक्र मत कीजिए भाई, पैसे सुरक्षित हैं, कहा। कुछ देर जाने के बाद रघु को भूख लगी तो वो चारों तरफ ठीक से ढूंढने पर उसे एक गैस स्टोव दिखाई दिया। तुरंत वहां पे रखे एक राइस बैग को ओपन करके चावल बना के खाया। उतने में एक पुलिस वैन आके, कोई बाहर मत निकलो, आओगे तो मरोगे, कह के चिल्ला रहे थे। रघु, बाप रे, मैं अकेला इस गोदाम में राइस बैग के बीचों फंस गया हूं, ये कभी सोचा नहीं था ऐसा होगा। वैसे तीस दिन बोले तो बाप रे मुझसे नहीं होगा, सोच के वहां से भाग निकलने के लिए गोदाम से बाहर निकला और भागा। उतने में पुलिस वाले उसे देखे और रुकाए। दिन के दोपहर किधर भागे जा रहे हो, पूछा। तो रघु, बाप रे, अभी राइस बैग्स के बारे में बताऊंगा तो जरूर मैं चोर साबित हो जाऊंगा। दरअसल क्या है ना साहब, सुबह जॉगिंग करना भूल गया, इसलिए अभी मैं जॉगिंग कर रहा हूं। कहा, जॉगिंग कर रहा है मेरे लाल, वो भी कड़ी धूप में। कांस्टेबल थोड़ा दवा पानी खिलाओ इसे, कहा। कांस्टेबल एसआई मिलके उसे खूब पीटे। तब रघु, साहब साहब मैं चला जाऊंगा, साहब मैं चला जाऊंगा, कह के वहां से भाग गया और गोडाउन के ओर निकल गया। अगले दिन रघु, हे भगवान, क्या ये परिस्थिति आ गई है, कितने दिन ऐसे खाली भात खाना होगा, कंटाल आ गया है, सोच के लॉरी ड्राइवर को फोन लगाया। क्यों भाई क्या कर रहा है, पूछा। चिकन करी खा रहा हूं भैया, मस्त है करी, मैं अपने पत्नी और बच्चों के साथ एंजॉय कर रहा हूँ भैया। कहा तो रघु, चिकन करी खा रहा है मेरे लाल, खा खा बेटा खा। कहा तो लॉरी ड्राइवर, भैया बोलना भूल गया, तीस दिन तक लॉकडाउन है, उतने दिनों तक राइस बैग गोदाम में रुकने से ठीक नहीं होगा, कीड़े लग जाएंगे, संभाल कर। कहा तो रघु फोन कट करके, ऐसी हालत में राइस बस्ता बेचना मुमकिन नहीं है और दूसरी ओर ज्यादा दिन ऐसे रखने से खराब हो जाएंगे और मैं यहीं पे फंस गया हूं, क्या करना होगा, कहते हुए गहरी सोच में गिर गया। अगले दिन रघु एक एसआई के पास जाकर, सर मेरा नाम रघुनंदन है, इस लॉकडाउन के कारण बहुत सारे लोग कहीं ना कहीं फंसे होंगे और रोजी मजदूरी करने वाले तो बहुत सारे मजदूरों को खाना तक नसीब नहीं होगा, इसलिए मैं उन्हें अपने राइस बैग डोनेट करना चाहता हूं। कहा तो एसआई, सोच तुम्हारी अच्छी है पर वो लगभग हजार के ऊपर होंगे। कहा तो रघु, ठीक है सर चलेगा, मैं उन सबको राइस बैग डोनेट करूंगा। कहा वो बातें सुन के SI, great sir, permission granted. कहा वैसे रघु लोगों से लूटे हुए राइस बैग्स सभी फिर लौटा के लोगों को ही दान में दे दिया। तब रघु अब जिंदगी में ऐसी गलतियां नहीं करूंगा सोचा।